नमस्कार। जैसा कि आप लोग थंबनेल देख चुके होंगे कि स्वस्थ बालक बालिका कार्यक्रम जो आयोजित होने वाला था 21 तारीख से लेकर 27 तारीख के बीच, उस कार्यक्रम को यहाँ पे स्थगित कर दिया गया है। जी हाँ, स्वस्थ बालक बालिका कार्यक्रम को स्थगित करके जो कार्यक्रम दूसरा कार्यक्रम है उसको आयोजित किया जाना है, जिसको यहाँ पे 21 तारीख से लेके 4 अप्रैल तक ये कार्यक्रम चलने वाला है, जिसका नाम है poshan pakhwara. तो आप सभी को हम इस बारे में बताएंगे कि poshan pakhwara में क्या-क्या करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं icds विभाग की तरफ से लेटर जारी हो चुका है, जिसमें anganbadi बहनों को स्वस्थ बालक बालिका कार्यक्रम की जगह पे poshan pakhwara का आयोजन करना है और इस poshan pakhwara में कौन-कौन सी गतिविधियाँ करनी है, इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। वीडियो आप सभी anganbadi बहनें अंत तक जरूर देख लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी जो हमेशा से रहती है कि आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं इस लेटर में आगे। यहाँ पे देख सकते हैं बिहार सरकार icds निदेशालय की तरफ से ये पत्र जारी हो चुका है, जिसकी संचिका संख्या है तेरह सौ बासठ। इक्कीस तीन दो हज़ार बाईस यानी कल शाम को ये लेटर जारी हुआ था, जिसमें कि आपको दिशा निर्देश दिए गए हैं कैसे कैसे कौन से कार्यक्रम करने हैं। यहाँ पे देख सकते हैं प्रेषक हैं निदेशक icds निदेशालय बिहार पटना और सभी जिला पदाधिकारी को ये लेटर पूरे बिहार में जो anganbadi वर्कर्स हैं उनके लिए जारी किया गया है। हालांकि ये जो poshan pakhwara कार्यक्रम है वो पूरे भारत की anganbadi बहनों को करना है, तो उनके राज्य के जो भी लेटर होंगे उनको प्राप्त हुए होंगे। देखिए इस लेटर का जो विषय दिया गया है यहाँ पे आप लोग क्लियरली देख पाएंगे, जैसे कि राष्ट्रीय पोषण मिशन अंतर्गत दिनांक 21 मार्च से 4 मार्च 2022 तक poshan pakhwara आयोजन के संबंध में। तो यहाँ पे देख सकते हैं 21 मार्च से 4 मार्च तक ये कार्यक्रम चलने वाला है, जिसमें कि anganbadi बहनों को poshan pakhwara में जो भी गतिविधियां हैं उसको यहाँ पे करना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार का पत्रांक दिया गया है, यानी कि ये जो कार्यक्रम है वो भारत सरकार राष्ट्रीय पोषण मिशन अंतर्गत ये कार्यक्रम किया जा रहा है। महाशय उपयुक्त विषय एवं प्रासंगिक पत्र के संदर्भ में कहना है कि दिनांक सत्रह तीन दो हज़ार बाईस को सचिव महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार की अध्यक्षता में आयोजित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान 21 मार्च से 27 मार्च 2022 को आयोजित होने वाले स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम स्थगित करने का निर्देश दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं कि ये जो कार्यक्रम है उसको यहाँ पे स्थगित कर दिया गया है। साथ ही 21 मार्च से 2022 तक भारत सरकार के दिशा निर्देश के अनुरूप poshan pakhwara आयोजित करने का निर्देश दिया गया है। poshan pakhwara के दौरान दो विषयों पर ध्यान केंद्रित करने का निर्णय लिया गया है। देख सकते हैं स्वस्थ बच्चे की पहचान और दूसरा है स्वस्थ भारत के लिए पारंपरिक और आधुनिक संसाधनों का एकीकरण। तो देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से ये जो स्वस्थ बालक बालिका कार्यक्रम है उसके जगह पे ये कार्यक्रम किया जाना है। और यहाँ पे आगे देख सकते हैं poshan pakhwara के दौरान प्रथम सप्ताह में जीरो से छः वर्ष के सभी बच्चों की वृद्धि निगरानी, लंबाई ऊंचाई की माप, जैसे कि जीएमडी जो ग्रोथ मॉनिटरिंग कार्यक्रम है वो आप लोगों को पहले सप्ताह में करना है और उसके बाद poshan tracker ऐप में इसका जो भी डाटा है उसको दर्ज करना है। दूसरे सप्ताह के दौरान जल संरक्षण में महिलाओं की भूमिका, एनीमिया का प्रबंधन एवं रोकथाम एवं स्वस्थ माता एवं बच्चों के लिए परंपरागत खाद्य सामग्री का प्रचार प्रसार आदि गतिविधियों के द्वारा समुदाय को जागरूक करना है। तो देख सकते हैं ये जो कार्यक्रम है वो दो सप्ताह के लिए चलाया जाएगा। पहले सप्ताह में जो भी बच्चे हैं जीरो से छः वर्ष के, उन बच्चों का वृद्धि निगरानी करना है और दूसरे सप्ताह में जो आ, महिलाएं हैं उनको एनीमिया से रोकथाम के बारे में प्रचार करना है। बच्चों के लिए जो खाद्य सामग्री है किस प्रकार को उनको भोजन आ, देना चाहिए, इसके बारे में समुदाय के प्रति जागरूकता फैलाना है। अतः अनुरोध है कि 21 मार्च से 4 मार्च 2022 तक poshan pakhwara का संलग्न कैलेंडर के अनुसार सफलतापूर्वक आयोजित करने की कृपा की जाए। जैसे कि इसके साथ में एक कैलेंडर भी जारी किया गया है जो poshan pakhwara के संबंध में जो भी आयोजित होने वाली गतिविधियां हैं उसके बारे में बताया गया है। ये मैं आपको वो कैलेंडर भी दिखा देता हूं जिसमें कि आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाएंगे कि poshan pakhwara के दौरान क्या-क्या करनी है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि poshan pakhwara कैलेंडर 2022 का लिस्ट यहाँ पे जारी कर दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे दिनांक में देख पाएंगे 21 मार्च से लेकर 27 मार्च 2022 तक जो विषय रहेगा जिसका थीम रहेगा स्वस्थ बच्चे की पहचान, और ये जो नोडल अधिकारी हैं यानी icds विभाग की तरफ से ये कार्यक्रम किया जाएगा। इसमें देखिए संबंधित जो विभाग हैं, स्वास्थ्य विभाग, ग्रामीण विकास विभाग, पंचायती राज विभाग, शिक्षा विभाग, युवा एवं खेल विभाग के जो भी विभाग हैं उन सभी विभागों के साथ में मिलकर ये कार्यक्रम किया जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं कौन सी गतिविधियाँ करनी है, जैसे कि जीरो से लेकर छः साल के सभी बच्चों की वृद्धि निगरानी, वजन, ऊंचाई, लंबाई की माप कर poshan tracker ऐप पर अपलोड करना है। साथ ही साथ देख सकते हैं कि सैम मैम संबंधित आंकड़ों को जिला पदाधिकारी से आ, साझा करते हुए आवश्यक रेफरल सेवा उपलब्ध कराना। और जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं 28 से 29 मार्च तक क्या करना है, जैसे कि जल संरक्षण में महिलाओं की भूमिका, जल संरक्षण हेतु रेन वाटर हार्वेस्टिंग संरचना को समुदाय स्तर पर anganbadi सहित विकसित करना, ये जो नोडल अधिकारी रहेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं 30 और 31 मार्च को क्या होने वाला है, जैसे कि इसका जो थीम रहेगा वो अनीमिया का थीम रहेगा। और इसमें देख सकते हैं स्वास्थ्य एवं आयुष विभाग की तरफ से ये कार्यक्रम कराए जाएंगे। जैसे कि गतिविधि में देख सकते हैं स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से जिला, प्रखंड, पंचायत, ग्राम स्तर पर अनीमिया कैंप का आयोजन एवं आईएफई की गोली का वितरण किया जाएगा। आयुष विभाग के सहयोग से चयनित anganbadi केंद्रों के सभी समुदाय व पोषक क्षेत्र के अनीमिया से बचाव हेतु बच्चों, गर्भवती व धात्री महिलाओं को आयुष पोषण किट का वितरण किया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक से लेकर तीन अप्रैल के बीच पारंपरिक भोजन का जो इसमें प्रचार प्रसार करना है, बच्चों के खान पान से संबंधित जो भी जानकारियां हैं वो यहाँ पे बतानी है। और यहाँ पे 4 अप्रैल 2022 को कंक्लूजन ऑफ poshan pakhwara के बारे में जानकारियाँ साझा करनी है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से anganbadi बहनों को फिर से एक नया काम सौंप दिया गया है, जो कि दो सप्ताह के लिए ये कार्यक्रम चलने वाला है। उम्मीद है आप सभी को आज की इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। आप सभी anganbadi बहनों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वो भी कर दीजिएगा और इस वीडियो को और भी anganbadi बहनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।